Hello dear students, welcome to ATP Star Kota. Myself Vishal Prajapati, your physics faculty. So हम आपके लिए लेकर आए काफ़ी इंटरेस्टिंग सा वीडियो जिसमें हम डिस्कशन करेंगे इलेक्ट्रिकल सर्किट एनालिसिस पर। जी हाँ, इलेक्ट्रिकल सर्किट एनालिसिस की हम बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। अगर आप बात करें अप टू टेंथ लेवल NTSE के एग्जाम्स के लिए, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, या फिर इलेवन ट्वेल्थ में आप हायर एग्जाम्स के लिए अगर जाते हैं तो वहाँ भी इलेक्ट्रिकल सर्किट एनालिसिस का पार्ट जो होता है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और ये थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ता है बच्चों को, क्योंकि यहाँ पर आपको सर्किट एनालिसिस थोड़ा जब कॉम्प्लेक्स होता जाता है उसे सिंप्लीफाई करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। तो हमें जो बेसिक फंडामेंटल्स है वो काफ़ी क्लियर होना चाहिए ताकि हम सर्किट्स को ईजिली सॉल्व कर पाए, चाहे कितना भी कॉम्प्लेक्स सर्किट क्यों ना हो। ठीक है, तो बेसिक फंडामेंटल्स हमारे क्लियर होना चाहिए। उन्हीं फंडामेंटल को क्लियर करने के लिए और बेसिक से देखने के लिए कि भाई आइए देखते हैं किस तरह से हम सर्किट्स को सिंप्लीफाई करें, बेसिक से लेके कॉम्प्लेक्स सर्किट्स तक किस तरह से हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, इसी के लिए हम आपके लिए लेकर आए ये video analysis of electrical circuits. तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं इलेक्ट्रिकल सर्किट्स को कैसे सिंप्लीफाई करते हैं। चलिए तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. सबसे पहले जो नाम आता है, सबसे इंपॉर्टेंट जो लॉ है दैट इज ओम्स लॉ. सभी बच्चे जानते होंगे, टेंथ क्लास में पढ़ते हैं हम बिल्कुल ओम्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो ओम्स लॉ क्या कहता है भाई कि सिंपली अगर मान लीजिए एक रेजिस्टेंस है जिसको आपने एक बैटरी से कनेक्ट किया है, है ना, तो रेजिस्टेंस की वैल्यू मैं अगर कह दूं आर है और बैटरी जिसका पोटेंशियल वी है इससे आपने इसको कनेक्ट किया है, तो इस बैटरी के थ्रू इस रेजिस्टेंस में कुछ ना कुछ करंट फ्लो होगी। ठीक है, तो ओम्स लॉ क्या कहता है? ओम्स लॉ ये कहता है कि भाई जो करंट फ्लो हो रही है through the bat through the resistance वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है पोटेंशियल डिफरेंस के, मतलब करंट डिपेंड करती है पोटेंशियल डिफरेंस के। तो आप सिंपली यहां पर कह सकते हो, क्या कह सकते हो, तो आप ये कह सकते हो यहां पर कि जो करंट फ्लो होगी इस सर्किट में इस रेजिस्टेंस के through I, that current I is directly proportional to potential difference. जितना पोटेंशियल डिफरेंस यहां पर आपने अप्लाई कर रखा है उसके ऊपर करंट डिपेंड करेगी। अगर मैं ज्यादा वोल्ट की बैटरी लगाऊंगा तो ज्यादा करंट फ्लो होगी, अगर बैटरी का वोल्टेज अगर मैं कम करूंगा, कम वोल्ट की बैटरी लगाऊंगा तो कम करंट फ्लो होगी। मतलब करंट फ्लो जो होगी रजिस्टर से वो डायरेक्टली डिपेंड करेगी on the potential difference across the resistor. ठीक है, चलिए अब ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाते हैं, यहाँ पर एक कांस्टेंट आता है, इसको अरेंज करने के बाद it comes the law V is equal to I R which is called the Ohm's law. इसको हम ओम्स लॉ कहते हैं कि अगर किसी रेजिस्टेंस रजिस्टर जिसका रेजिस्टेंस आर है उसके अक्रॉस आपने वी वोल्ट की बैटरी कनेक्ट करी है और उससे फ्लो होने वाली करंट I है, तो वी, आई और आर में रिलेशन होता है V is equal to I R. ये बेसिक फंडा है for the solving of electrical circuit. ठीक है, तो यहां से हम आगे बढ़ेंगे इलेक्ट्रिकल सर्किट को सॉल्व करने के लिए।
ठीक है, तो समझ में आ गया हमें यार कि किसी रजिस्टर से अगर I current flow हो रही है, रेजिस्टेंस आर है, उसका मतलब उसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कितना होगा, V is equal to I R. यहाँ अगर पोटेंशियल डिफरेंस V है, रेजिस्टेंस आर है, तो करंट होगी कितनी होगी, यहाँ से करंट अगर आप निकालेंगे I is equal to, तो वो होगी V by are. चलिए ठीक है, तो यहाँ से हम बेसिक फंडामेंटल सीख चुके हैं। अच्छा, यहाँ पर आपको एक ग्राफ दिख रहा है, देखिए ग्राफ किसका है, किस, इस ग्राफ पे थोड़ा हम डिस्कशन करते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि भाई इलेक्ट्रिक करंट और पोटेंशियल के बीच में रिलेशन कैसा है, डायरेक्ट प्रोपोर्शनलिटी का। ठीक है, मतलब ग्राफ जो होगा लीनियर वे में इंक्रीज होगा, है ना, ये एक स्ट्रेट लाइन का रिलेशन होता है। हम आगे इसको uh, यहाँ हम जानते हैं कि भाई आई प्रोपोर्शन टू we, मतलब अगर कोई दो वेरिएबल डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट में होते हैं तो रिलेशन स्ट्रेट लाइन का हो, मतलब आई और वी में जो ग्राफ होगा एक स्ट्रेट लाइन बनेगा। अच्छा, अब अगर मान लीजिए स्ट्रेट लाइन थीटा एंगल बनाती है किससे, करंट एक्सिस से, तो देखिए यहाँ पर अगर मैं टेन थीटा निकालता हूँ, देखिए सपोज मान लीजिए कि यार मैं यहाँ पर एक पर्टिकुलर कोई करंट की वैल्यू लेता हूं आई, और इसके करस्पॉन्डिंग जो पोटेंशियल अप्लाइड है वो कितना है, मान लीजिए वी, तो आप यहाँ पर टेन थीटा क्या लिख सकते हैं, V upon I. Tan theta हमें पता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, टेन थीटा होगा we by आई, तो देखिए टेन थीटा हो जाएगा आपका we by आई, और हम जानते हैं यहाँ से कि भाई we by आई जो होगा वो क्या होगा, रेजिस्टेंस होगा आर। तो अगर मैं ओम्स लॉ के थ्रू क्या करता हूं, एक रजिस्टर के लिए करंट और वोल्टेज के बीच ग्राफ प्लॉट करता हूं, अलग अलग पोटेंशियल पे अलग अलग करंट मिलेगी, जाहिर सी बात है। तो अगर एक ग्राफ हम प्लॉट करें आई और वी के बीच में तो स्ट्रेट लाइन मिलेगा, और उसकी जो स्लोप है, जो टेन थीटा है उसका, वो आपको क्या देगा, रेजिस्टेंस की वैल्यू देगा। तो मतलब ग्राफ की हेल्प से आप रेजिस्टेंस फाइंड आउट कर सकते हो। By the V I graph you can find out the resistance of the conductor. चलिए, तो ये बेसिक फंडा था भाई ओम्स लॉ। अब आगे हम चलते हैं, ये तो एक रेजिस्टेंस था। अब मान लीजिए कि यार आपको, आपने देखा कि सर आप कहते हो कि एक रेजिस्टेंस में तो आप सिंपली इस तरह से हम V is equal to I R लगा देंगे, लेकिन अगर मान लीजिए कि काफी सारे रेजिस्टेंस हो, काफी कॉम्प्लेक्स सर्किट हो, हम क्या करेंगे, तो फिर वहां पर हम चलते हैं आगे ग्रुपिंग ऑफ रेजिस्टेंस, या फिर जिसे हम कहें कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस पर। तो grouping of resistance, combination of resistance क्या होता है? तो क्या होता है, जैसे एक रेजिस्टेंस से जब आपका काम नहीं चलता, हम क्या करते हैं कि रेजिस्टेंस का कॉम्बिनेशन करते हैं। कभी-कभी हम मान लीजिए कुछ कुछ रेजिस्टेंस को अलग-अलग वे से कनेक्ट करते हैं। सो मेजरली अगर हम बात करूं तो there are two ways of connecting resistors. कौन कौन सी? तो भाई पहली होती है सीरीज कनेक्शन और दूसरा होता है पैरेलल कनेक्शन। सीरीज कनेक्शन का मतलब क्या है कि रेजिस्टेंस को आपने डायरेक्टली वन बाय वन एक के बाद एक कनेक्ट किया है, ठीक है, इन सीरीज, है ना, ये सीरीज फॉर्म कर रहा है। और पैरेलल कनेक्शन क्या है कि एक के बाद एक इस तरह से आपने कनेक्ट किया है थ्रू the battery, ठीक है, मतलब एक रेजिस्टेंस के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, ऐसे आपने कनेक्ट किया और फिर एंड टर्मिनल्स पे आपने बैटरी कनेक्ट कर दी, तो it is called series connection. और आपने इस तरह से एक पैरेलल फॉर्म में कनेक्ट किया है कि सभी रजिस्टर्स एक के नीचे एक पैरेलली कनेक्टेड है और सभी के दोनों एंड्स जो है वो बैटरी से दिख रहा है आपको कनेक्टेड है, ठीक है, तो it is called parallel connection. अब हम समझते हैं कि इनमें इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा। तो चलिए देखिए, अगर मैं बात करूं पहले सीरीज कनेक्शन की, तो अगर सीरीज में आप रेजिस्टेंस को कनेक्ट करते हैं, जैसे मान लीजिए हमने एक एग्जांपल लिया है कि तीन रेजिस्टेंस है आर वन, are to और आर थ्री वैल्यूज के, इनको आपने सीरीज में कनेक्ट किया है एक बैटरी से, ठीक है। तो अगर इस केस में आपको मैं बताऊं कि इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा, तो वो होगा simply R equivalent is equal to R one plus R two plus R three, मतलब तीनों का सिंपल समेशन, तीनों का सिंपल एडिशन, ठीक है। अच्छा, अगर आ, सर यहाँ पर तीन की जगह ज्यादा नंबर ऑफ रेजिस्टेंस होते तो, तो कुछ नहीं, आप सिंपली उसको जितने भी रेजिस्टेंस है सभी को एडअप कर लीजिए, वो आपको देगा इसका नेट रेजिस्टेंस या इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। अच्छा सर, ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या है, इसका फंडा क्या होगा? तो यार सिंपल सा लॉजिक है कि आपको पता है ओम्स लॉ आप कहाँ अप्लाई कर सकते हो, V is equal to I R। एक सिंगल अगर रेजिस्टेंस हो वहां मैं अप्लाई कर सकता हूं बिल्कुल। तो कहने का मतलब ये है कि कॉम्बिनेशन का इक्विवेलेंट निकालने का तरीका का मीनिंग ये होता है कि आप अगर इस पूरे कॉम्बिनेशन को हटा के सिर्फ एक रेजिस्टेंस लगाए और उसकी वैल्यू क्या हो, इस आर इक्विवेलेंट की वैल्यू को इक्वल हो, तब वो एक रेजिस्टेंस भी वैसा ही काम करेगा पूरे सर्किट में, वैसा ही एक्ट करेगा पूरे सर्किट में जैसा कि पूरा कॉम्बिनेशन कर रहा था। मतलब अगर यहाँ मान लीजिए कि यहाँ से बैटरी से I current, देखिए I current अगर बैटरी से फ्लो हो रही है इस कॉम्बिनेशन को लगाने पर, तो अगर सेम बैटरी के अक्रॉस में इस पूरे कॉम्बिनेशन को हटा के एक रेजिस्टेंस लगाऊं इक्विवेलेंट वैल्यू का, तो भी इतनी ही करंट फ्लो होगी सेम बैटरी से। तो ये कंसेप्ट होता है इक्विवेलेंट का, ठीक है। चलिए, तो कहने का मतलब सीरीज में इक्विवेलेंट कैसे निकाला जाएगा, सिंपल एडिशन करके। अगर मान लीजिए ऐसे एन नंबर ऑफ रेजिस्टेंस है तो मैं आर इक्विवेलेंट क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा R equivalent R one plus R two plus up to summation of R N. तो अगर मान लीजिए एन रजिस्टर है तो सभी का आप समेशन कर लीजिए आर एन तक, ओके। अब बात करते हैं, अच्छा देखिए एक इंपॉर्टेंट फैक्टर मैं बताना चाहता हूं आपको। यहां पर सीरीज में आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसी से सर्किट एनालिसिस आपका इजी होगा कि सीरीज में अगर मैं बात करूं तो सभी रेजिस्टेंस से सेम करंट फ्लो होती है। मतलब इससे अगर आई फ्लो हो रही है तो इससे भी आई होगी और इससे भी आई होगी, तीनों से सेम I current flow होगी, ठीक है। सीरीज में करंट सेम फ्लो होकर जाती है। लेकिन अगर मैं बात करूं पोटेंशियल डिफरेंस की, तो देखिए पोटेंशियल डिफरेंस जो है अलग अलग होता है, पोटेंशियल डिफरेंस अलग अलग होता है। तो यहां अगर हम बात करें, देखिए यहां पर इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कुछ और होगा। अगर मैं इसको V1 कहूं तो V1 में क्या लिख सकता हूं, ओम्स लॉ से इस सिंगल रेजिस्टेंस के लिए V equal to I R हम लगाए तो V1 equal to क्या होगा, I R one, क्योंकि देखिए करंट तो सभी में सेम है, रेजिस्टेंस अलग अलग है। तो दूसरे का पोटेंशियल क्या लिख सकता हूं, V2 is equal to I R two, और तीसरे का मैं लिख सकता हूं V3 is equal to I R three. तो सिंपल सा लॉजिक आपको समझ में आया कि पोटेंशियल जो होगा सीरीज में हर रेजिस्टेंस पे अलग अलग होगा और करंट सभी में सेम फ्लो होगी, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, करंट सेम होगी, पोटेंशियल डिफरेंस अलग अलग होगा। चलिए आगे बढ़ते अच्छा, पोटेंशियल किस तरह से देखिए, जो आप ये कह सकते हैं कि जो ये तीनों जो पोटेंशियल, जैसे मान लीजिए यहाँ we one आया था, यहाँ we to आया था, यहाँ we three आया था और ये पूरी बैटरी थी वी वोल्ट की मान लीजिए, तो अगर मैं we one, we to और we three को जोड़ देता हूँ, अगर मैं करता हूँ V one plus V two plus V three, तो मुझे मिलेगा टोटल बैटरी का पोटेंशियल। मतलब यहाँ जो बैटरी का पोटेंशियल we आपने अप्लाई किया है ये तीनों में डिवाइड हो गया, इक्वली डिवाइड नहीं हुआ है, अलग अलग डिवाइड हुआ। वो डिपेंड करेगा रेजिस्टेंस पे। अगर तीनों सेम होते तो बिल्कुल इक्वली डिवाइड होता, V by three, V by three, V by three, लेकिन अलग अलग होंगे तो अलग अलग प्रपोर्शन में डिवाइड होगा, ये जान, ये ध्यान रखिए, है ना। चलिए, तो अब यहाँ पर आ, क्या फंडा होगा इसके बाद कि यार आपका तीनों का पोटेंशियल का सम होगा टोटल बैटरी का पोटेंशियल, मतलब आप कह सकते हैं बैटरी का पोटेंशियल यहाँ पर रेजिस्टेंस के प्रोपोर्शन में डिवाइड होगा। आप देखिए V is equal to I R होता है, तो करंट तो सेम फ्लो हो रही है, मतलब मैं कह सकता हूँ V proportional to R, तो जो पोटेंशियल डिवाइड होगा वो रेजिस्टेंस पे डिपेंड करेगा, मतलब जिसका ज्यादा रेजिस्टेंस उसके अक्रॉस ज्यादा पोटेंशियल और जिसका कम रेजिस्टेंस उसके अक्रॉस कम पोटेंशियल। तो ये चीज ध्यान रखिए, है ना, काफी इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं पैरेलल की। तो देखिए पैरेलल में क्या होता है, पैरेलल में आपने इस तरह से कनेक्ट किया। अब देखिए पैरेलल में इंपॉर्टेंट फैक्ट, जैसे मैंने यहां बताया था आपको करंट सेम होती है सीरीज में और पोटेंशियल अलग अलग होता है, पैरेलल में उल्टा होता है। पैरेलल में क्या होता है, पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है, करंट अलग अलग होती है। कैसे देखिए, यहां पर अगर मैं बात करूं पहले रेजिस्टेंस की, तो देखिए पहले रेजिस्टेंस का ये वाला टर्मिनल और ये वाला टर्मिनल आपने कहाँ कनेक्ट कर रखी है, देखिए बैटरी से कनेक्ट कर रखी है, ये बैटरी से कनेक्टेड है डायरेक्ट, है ना। वैसे ही दूसरे रेजिस्टेंस का भी बैटरी से और तीसरे का भी देखिए यहाँ पर दोनों टर्मिनल बैटरी से ही कनेक्टेड है। इसका मतलब ये है कि तीनों रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो पोटेंशियल का डिफरेंस है, दोनों एंड्स के बीच में जो पोटेंशियल का डिफरेंस है वो कितना है, बैटरी के पोटेंशियल डिफरेंस के इक्वल ही है, वी वोल्ट के इक्वल ही है, ठीक है। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या सेम होगा भाई, पैरेलल कॉम्बिनेशन में आपका पोटेंशियल डिफरेंस जो है, सॉरी पोटेंशियल डिफरेंस जो होगा वो सेम होगा इन पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है, वी सेम होगा पैरेलल कॉम्बिनेशन में, और करंट की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, डिफरेंट डिफरेंट होगी। करंट जो होगी वो डिफरेंट होगी इन डिफरेंट ब्रांचेस। आप देख सकते हैं पहली ब्रांच में कुछ I one current जा रही है यहाँ पर, दूसरी ब्रांच में कुछ आई टू जा रही है और तीसरी ब्रांच में ये कुछ I three current जा रही है, ठीक है। तो तीनों ब्रांच में करंट अलग अलग होगी, पोटेंशियल सब में सेम होगा। अब करंट किस पे डिपेंड करेगी, तो यार देखिए आपको ये चीज बेसिक फंडा तो पता है, क्या पता है कि रेजिस्टेंस क्या होता है, करंट का अपोजिशन, ठीक है। तो जिसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा उस वाली ब्रांच में, तो जाहिर सी बात है, बिल्कुल सेंस वाली बात है कि कम करंट फ्लो होगी, ठीक है। तो करंट रेजिस्टेंस के इनवर्स प्रोपोर्शन में फ्लो होगी, जहां रेजिस्टेंस जिस ब्रांच का ज्यादा होगा उस ब्रांच में कम करंट फ्लो होगी, ठीक है। चलिए, तो बेसिक फंडे में जो समझ चुका हूं कि भैया अगर रेजिस्टेंस आर से I current flow हो रही है, we potential difference है, तो V equal to I R, ये तो ओम्स लॉ हो गया। अब इसके बाद सीरीज और पैरेलल में, तो सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या होगा आपका, करंट सेम होगी, पोटेंशियल डिफरेंस अलग अलग होगा और रेजिस्टेंस के प्रोपोर्शन में बटेगा, जहां ज्यादा रेजिस्टेंस वहां ज्यादा पोटेंशियल जाएगा। पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होगा आपका, करंट जो होगी डिफरेंट होगी और पोटेंशियल सेम होगा, जहां ज्यादा रेजिस्टेंस होगा वहां कम करंट जाएगी, इनवर्स प्रोपोर्शन में करंट डिवाइड होगी, ठीक है। यहां तक की कहानी हम समझ चुके है ना। सीरीज कॉम्बिनेशन में रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट आप कैसे निकालोगे, सभी को जोड़कर। पैरेलल में अब भाई सीरीज पैरेलल उल्टा होता है तो यहां भी उल्टा काम चलेगा, मतलब यहां आपने सीधे सिंपल जोड़ दिया था, लेकिन यहां पर क्या करोगे, उल्टा करके जोड़ोगे। तो यहां पर क्या होगा आपका वन बाई आर इक्विवेलेंट जो हो जाएगा वो कितना होगा, one by R one plus one by R two plus one by R three. तो ये आएगा आपका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस का एक्सप्रेशन। इसको सिंप्लीफाई करके हम निकालेंगे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब अगर ज्यादा नंबर ऑफ रेजिस्टेंस हो तो बस ये सीक्वेंस आगे चलता जाएगा, one by R four, one by R five, इस तरह से हम निकाल लेंगे, ठीक है। चलिए, तो यहां तक हम समझ चुके हैं कि यार सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन में इक्विवेलेंट कैसे निकाला जाएगा, ओम्स लॉ कैसे अप्लाई करना है। अब इन सारे फंडामेंटल्स को हम अप्लाई करते हैं और ट्राई करते हैं सर्किट को सिंप्लीफाई करने का। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं सॉल्विंग द सर्किट्स। और पहला प्रॉब्लम हम समझते हैं यहाँ पर, देखिए क्या क्वेश्चन गिवन है कि यहां पर आपको एक काफी बड़ा सा सर्किट दे दिया। देखिए थोड़ा कॉम्प्लेक्स सा दिख रहा है ना, लेकिन डरने की जरूरत नहीं, काफी सिंपल सिंप्लीफाई सिंपली का सॉरी काफी इजीली हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे। बेसिक फंडामेंटल्स आपको ध्यान में रखने बस। तो करंट जो है टू एम्पियर की फ्लो हो रही है, कहां से फ्लो हो रही है आपको दिख रहा है, देखिए यहां से फ्लो हो रही है, टू एम्पियर की करंट यहां से फ्लो हो रही है, बिल्कुल फ्लो हो रही है, ठीक है। अब ये पूछ रहा है कि भाई यहां पर इस फिगर में आपको पोटेंशियल डिफरेंस बताना ए और बी पॉइंट का, मतलब ए पॉइंट का और बी पॉइंट के पोटेंशियल का मुझे क्या बताना है, मुझे बताना है ए और बी पॉइंट के पोटेंशियल का डिफरेंस। चलिए बताते हैं, ठीक है। थोड़ा अच्छे लेवल का प्रॉब्लम है, काफी अच्छे लेवल कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लेवल का प्रॉब्लम है, तो चलिए देखते हैं। अच्छा, अब देखना यहाँ पर ये है कि यहाँ पर पहले अगर मैं बात करूं टू एम्पियर करंट फ्लो हो रही है ना, मैं पोटेंशियल डिफरेंस फाइंड आउट करना चाहता हूं इन दोनों पॉइंट का। चलिए ठीक है, कर लेते, कोई बात नहीं। अच्छा, अब यहां अगर मैं देखूं तो देखिए ये रेजिस्टेंस कितना है, दो, और ये रेजिस्टेंस तीन है, और देखो ये डायरेक्ट सीरीज में दिख रहे। सीरीज कैसे आप पहचानेंगे, तो भाई रेजिस्टेंस के बीच में कोई दूसरा डिवीजन नहीं आ रहा है, एक के बाद डायरेक्ट दूसरा रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, so that is series connection. तो देखिए यहाँ पर ये दोनों आपको दिख रहे हैं डायरेक्ट सीरीज में, एक के बाद दूसरा सीरीज में दिख रहा है मुझे, मतलब ये टू और ये थ्री दोनों सीरीज में। अब सीरीज में क्या होगा इक्विवेलेंट, तो तीन और दो पांच, डायरेक्ट जोड़ दो, तीन और दो पांच। तो इसको देखिए सिंप्लीफाई करता हूं मैं थोड़ा सर्किट को, तो इन दोनों का इक्विवेलेंट कितना आ गया, थ्री प्लस टू फाइव आ गया। मतलब इन दोनों को हटा के मैं एक लगा सकता हूं जो इन दोनों के बराबर काम करेगा, वो होगा इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइव ओम। तो यहां पर मैंने लगा दिया, देखिए फाइव ओम का एक रेजिस्टेंस, ये लगा दिया मैंने फाइव ओम का एक रेजिस्टेंस। चलिए आते, फाइव ओम का रेजिस्टेंस हमने लगा दिया, बढ़िया। अब यहाँ देखिए नीचे वाली ब्रांच को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ भी थ्री और टू सीरीज में, मतलब इनका इक्विवेलेंट भी फाइव हो गया, बहुत बढ़िया, इनका इक्विवेलेंट भी फाइव हो गया, थ्री प्लस टू फाइव। तो इसके यहाँ पर भी मैंने इन दोनों को हटाकर एक इक्विवेलेंट फाइव ओम का रेजिस्टेंस लगा दिया, बड़ा सिंपल है। <clears throat> यहाँ से टू एम्पियर की करंट फ्लो होकर आ रही है, है ना। एम्पियर क्या है, करंट की एसआई यूनिट है, रेजिस्टेंस की ओम है और पोटेंशियल डिफरेंस की वोल्ट है, इतना तो हम जानते हैं बेसिक। तो टू एम्पियर की करंट फ्लो हो रही है। अब देखिएगा जरा यहाँ पर समझते हैं भाई, यहाँ पर समझते हैं हम, देखिए यहाँ से टू एम्पियर की करंट फ्लो रही है। अब देखिए दोनों रेजिस्टेंस जो है, अब यहाँ करंट डिवाइड होगी, थोड़ी इधर इसके पास जाएगी, थोड़ी इसके पास जाएगी। अब आपको दिख रहा है कि भाई दोनों का रेजिस्टेंस सेम है, तो फिर कोई भेदभाव की बात ही नहीं होती। दोनों में क्या होगा, करंट इक्वली डिवाइड हो जाएगी, मतलब टू एम्पियर यहाँ आ रही है तो आधी इसको मिल जाएगी वन एम्पियर और आधी इसको मिल जाएगी वन एम्पियर, काम खत्म हो गया। मतलब आप क्या समझे, आप यहाँ तक अभी ये समझे हो कि इस वाली ब्रांच में करंट वन एम्पियर जा रही है और नीचे वाली ब्रांच में भी वन एम्पियर जा रही है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए अब यहाँ पर मैं देखिए मुझे ए और बी का पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। अब ए और बी का कैसे निकाले यार, अगर यहाँ कोई रेजिस्टेंस कनेक्ट होता तो मैं करंट वहां पर निकाल के निकाल देता, लेकिन यहाँ तो है ही नहीं। तो एक काम करते हैं, हम इन दोनों का निकाल लेते हैं और इन दोनों का निकाल लेते हैं। मतलब मैं यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस निकालता हूँ ए और डी का, है ना। चलिए तो अगर आप ये वाला जो आपको दिख रहा है, कौन सा वाला दिख रहा है, ये वाला देखिए, ये वाला जो रेजिस्टेंस है, इसके लिए अगर आप ओम्स लॉ लगाएंगे तो क्या लिखेंगे आप, पोटेंशियल डिफरेंस बराबर आई इंटू are. अब पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा भाई, करंट हमेशा हाई से लो पोटेंशियल फ्लो होती है, मतलब आपको ये चीज तो समझ में आ गई होगी कि डी का पोटेंशियल ज्यादा है, ए का पोटेंशियल कम होगा। तो मैं कैसे लिखूंगा यहाँ पर, V D minus V A, ये पोटेंशियल डिफरेंस हो गया आपका इस रेजिस्टेंस के लिए, और ये कितना होगा आई इंटू are. आई कितनी फ्लो हो रही है यहाँ से वन एम्पियर, और आर कितना है इसका टू ओम। तो यहाँ पर हम इसके लिखेंगे आई कितना है वन एम्पियर और आर कितना है टू ओम, मतलब ये आ गया आपका टू वोल्ट। तो पहली इक्वेशन ये आ गई मेरे पास, फर्स्ट इक्वेशन मैं इसको कह देता हूँ। अब मैं बात करता हूँ इस वाले रेजिस्टेंस की, दूसरा रेजिस्टेंस कौन सा ले लें हम, तो दूसरा वाला मैं ये वाला रेजिस्टेंस ले लेता हूँ, ये वाला देखिए। अब इसमें अगर आप ओम्स लॉ लगाएंगे तो कैसे लगाया जाएगा ओम्स लॉ, तो यहाँ पर मैं लगाऊंगा करंट इधर से इधर फ्लो हो रही है, मतलब हाई पोटेंशियल ऑब्वियसली बात है डी वाला है, तो मैं यहाँ पर इसके लिए क्या लिखूंगा, V D minus V B, V D minus V B, ये पोटेंशियल डिफरेंस होगा दोनों के बीच, और इक्वल टू क्या होगा I R. तो भाई आई कितना फ्लो हो रही है यहाँ पर वन एम्पियर और रेजिस्टेंस आर है थ्री ओम, तो ये हो जाएगा आपका थ्री वोल्ट, और ये इक्वेशन नंबर टू मेरे पास आ गई। आपको क्या चाहिए, V A minus V B, तो भाई डी को एलिमिनेट करना पड़ेगा, सिंपल बेसिक सा फंडा है, है ना। तो यहाँ पर मैं दोनों इक्वेशन को माइनस कर देता हूँ। मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर मैं सिंपली सिंपल मैथमेटिक्स लगाता हूँ। क्या लगाऊं सिंपल मैथमेटिक्स, कि इक्वेशन देखिए आपको V A minus V A चाहिए, वी बी चाहिए ना, तो इक्वेशन सेकंड में से मैं इक्वेशन फर्स्ट को माइनस कर देता हूँ। तो इसमें से मैं इसको माइनस करूंगा तो देखिए वी डी तो कैंसिल हो गया, ऑब्वियसली बात है, है ना। और इसमें से इसको माइनस करेंगे तो वी ए क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। तो आपका बनेगा simply V A minus V B, और थ्री माइनस टू अगर मैं करूंगा कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। मतलब V A minus V B जो आ रहा है आपका कितना आ रहा है, वन वोल्ट, और कैसा आ रहा है देखिए पॉजिटिव आ रहा है, प्लस का वन वोल्ट। तो कहने का मतलब V A minus V B जो है पोटेंशियल डिफरेंस वोल्ट में कितना आ रहा है, प्लस वन वोल्ट आ रहा है, और it is in the option B. तो यहां पर ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स सा प्रॉब्लम था, लेकिन हमें बेसिक फंडामेंटल पता थे तो हमने यहां पर लगाया, ठीक है, और इसको सिंप्लीफाई किया। अब एक प्रॉब्लम थोड़ा और समझते और फिर देखते हैं कि यार किस तरह से सर्किट्स को सिंप्लीफाई करेंगे। इस प्रॉब्लम का आंसर बी था। एक प्रॉब्लम और देखते ताकि ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग हो, ठीक है। चलिए, तो एक सर्किट यहां पर आपको और दे दिया गया है। क्या सर्किट है, ये सर्किट आपके सामने है, और यहां पर देखिए तीन अमीटर्स लगे। अब देखिए अमीटर देख के डरना नहीं, अमीटर का मतलब क्या होता है, अमीटर एक करंट मेजरिंग डिवाइस है। अमीटर की हेल्प से आप करंट को मेजर कर सकते हो। तो यहां पर अमीटर दे रखी है, इसका मतलब क्या है कि आप करंट की वैल्यू यहां पर अमीटर की हेल्प से बताई जाएगी आपको। अमीटर की जो रीडिंग होगी वो बताएगी उस ब्रांच में उस रेजिस्टेंस से फ्लो होने वाली करंट की वैल्यू। तो आइए देखते हैं एक प्रॉब्लम को एक बार रीड करते हैं कि भाई रीडिंग जो है अमीटर ए वन की, कहाँ है ए वन, तो ये रहा ए वन। तो इस अमीटर की जो रीडिंग है वो कितनी, 2.4 एम्पियर है। तो what will be the reading of the two ammeter A two and A three. तो भाई एक अमीटर जो है ए वन, इसकी रीडिंग आपको दे रखी है 2.4 एम्पियर, तो बाकी दो के आपको बताना। अब देखिए बड़ा सिंपल सा फंडा है कि इसकी अगर रीडिंग आपको दे रखी है 2.4 एम्पियर, इसका मतलब क्या है कि इस ब्रांच से जो फ्लो होने वाली करंट है वो है 2.4 एम्पियर। क्योंकि भाई अमीटर क्या मेजर करता है, करंट फ्लो मेजर करता है, तो इसका मतलब इस अमीटर की रीडिंग जो होगी इस ब्रांच की करंट होगी 2.4 एम्पियर। बहुत बढ़िया, आपको इन दोनों अमीटर की रीडिंग बताना है, मतलब आपको बताना है इन दोनों ब्रांच में करंट फ्लो होने वाली करंट। अच्छा अब देखिए जरा, ये वाला जो रेजिस्टेंस है, है ना, इसका ये वाला एंड यहाँ कनेक्टेड है और ये जो दूसरा वाला एंड है वो यहाँ कनेक्टेड। अच्छा अमीटर को आप मत बीच में कंसीडर कीजिए, बस वो करंट की वैल्यू बताएगा आपको, उसका कोई लेना देना नहीं कि भाई बीच में आ रहा बीच में आ रहा, ऐसा कुछ नहीं है ना। उसको आप एक सिंपल वायर मानिए कि वहां पर कुछ है ही नहीं, ठीक है। चलिए तो यहां पर मैं यहां देखता हूं तो देखिए ये दोनों टर्मिनल है मेरे इस वाले रेजिस्टेंस के, और इसी तरह नीचे वाले के भी दोनों ये रहे। तो आप देख सकते हैं, क्या देख सकते हैं कि ऊपर वाले रेजिस्टेंस के दोनों सिरे, दोनों एंड्स नीचे वाले रेजिस्टेंस के दोनों एंड से कनेक्टेड है। तो भाई ये कौन सा कॉम्बिनेशन है, ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है। और पैरेलल कॉम्बिनेशन में हमें पता है कि यार पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है वो सेम होता है, है ना। करंट अलग अलग होती है लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, सेम होता है। तो यही फंडा हम यहां पर लगाएंगे कि इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल का डिफरेंस होगा वही इसके अक्रॉस होना चाहिए। तो मैं मान लेता हूं मुझे करंट नहीं पता, मैं मान लेता हूं कि यहां पर कितनी करंट फ्लो हो रही है, यहां पर I to current flow हो रही है। यहां जो करंट फ्लो हो रही थी कितनी, I one बराबर 2.4 एम्पियर आपको पता है। यहां मैं मानता हूं आई टू करंट फ्लो हो रही। चलिए तो कहने का मतलब ये है कि पहले वाले रेजिस्टेंस का जो पोटेंशियल है ये V1 में मान लेता हूं, वो दूसरे वाले के बराबर होगा V2 के, क्योंकि ये दोनों पैरेलल में है भाई, बड़ा सिंपल सा फंडा है। तो V1 आप क्या लिख सकते हो ओम्स लॉ से, देखिए ओम्स लॉ लगेगा सिंपल सा, V is equal to I R, तो V1 क्या लिख सकता हूं मैं, I1 R1। चलिए तो पहले करंट I1 और रेजिस्टेंस R1, और दूसरे के लिए क्या लिख सकते हैं आप, I2 into R2, simple, दोनों के लिए ओम्स लॉ लगा दिया। अब भाई पहले मैं आपको करंट दे रखी है कितनी है, 2.4 एम्पियर, तो ये लिख देता हूं मैं 2.4 एम्पियर। रेजिस्टेंस कितना है दिख रहा है आपको 20 ओम, तो 20 ओम लिख दीजिए। Is equal to I two आपको निकालना है, दूसरे का रेजिस्टेंस कितना दिख रहा है आपको 30 ओम, तो 30 ओम लिख देता हूं। चलिए ये जीरो से जीरो कैंसिल, आप देखिए कितना होगा, तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो देखिए कितना हो जाएगा, 2.42 सा हो जाएगा 4.8, और ये 3 जाएगा इधर डिवीजन में, तो ये आ जाएगा 1.6 एम्पियर। मतलब इस वाली ब्रांच से जो करंट फ्लो हो रही है वो कितनी है, 1.6 एम्पियर। अच्छा बहुत बढ़िया सर, ये दो तो निकाल, ये तो निकाल ली, आप तीसरी वाली कैसे निकाले? चलिए तो एक बात बताना मुझे यार, एक बात बताना कि देखो यहां से अगर मैं कहता हूं तीसरी वाली जो करंट आ रही होगी वो सपोज I three है, कितनी है I three. तो अब I three current यहां पर आने के बाद आपको दिख रहा है कि I three current जो है वो यहां पर आने के बाद ही दो भागों में डिवाइड हुई होगी। भाई एक भाग ऊपर चला गया, एक भाग नीचे आ गया, है ना। तो यहां चली गई I one और यहां चली गई आई टू, और फिर वो वापस यहां I one और यहां आई टू मिलके वापस क्या बन गई, I three बन गई। मतलब I three ही पहले टूट के I one I to बनी थी और फिर I one I to वापस मिलके I three बन गई। इसका मतलब क्या है कि I three जो है I one और आई टू के समेशन के बराबर है। I three यहां पर दो भाग में डिवाइड हो गई, दो पार्ट में डिवाइड हो गई, I one और आई टू के पार्ट में। मतलब यहां पर आप लिख सकते हो क्या, यहां पर आप लिख सकते हो कि I three क्या होगी, I one plus I two, I three होगी सिंपली आपकी I one plus I two. भाई जितनी करंट यहां से आई वो दो पार्ट में टूट गई, तो एक करंट इधर गई दूसरी उधर गई, सिंपल सा फंडा है, ठीक है। तो देखिए I three कितनी हो जाएगी, I three is equal to I one कितना है, I one कितना है, ये रहा I one है 2.4 एम्पियर, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ 2.4 एम्पियर प्लस I to कितना है, आई टू आपने निकाला 1.6 एम्पियर, 1.6 एम्पियर, तो I three कितनी हो जाएगी, देखिए 2.4 प्लस 1.6, तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा यहाँ पर 4 एम्पियर। तो इसका मतलब इस तीसरे वाली ब्रांच में जो करंट फ्लो हो रही है ये है 4 एम्पियर, तो इसका मतलब इस रजिस्टर, सॉरी इस अमीटर की जो रीडिंग होगी वो होगी 4 एम्पियर। मतलब आपके आंसर्स क्या होंगे, 1.6 एम्पियर और 4 एम्पियर। तो 1.6 एम्पियर और 4 एम्पियर कहाँ है मेरा, ऑप्शन बी में, मतलब option B is the correct answer. चलिए तो देखते हैं आंसर क्या है। आंसर बिल्कुल ऑप्शन बी ही आंसर है। तो यहाँ पर आपने देखा कितनी आसानी से हमने दोनों सर्किट्स को सिंप्लीफाई किया है, काफी इजी है, कोई डिफिकल्टी नहीं है इसमें। अगर आपको बेसिक फंडे, बेसिक फंडामेंटल्स पता है Electrical Circuits के, ओम्स लॉ, कनेक्शंस ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है। पैरेलल में क्या होता है भाई, पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस, अ, सेम होते हैं, करंट अलग-अलग होती है। सीरीज में करंट सेम होती है, पोटेंशियल डिफरेंस अलग-अलग होते हैं। तो अगर आपके बेसिक फंडामेंटल्स क्लियर है तो you can easily solve any electrical circuit. Okay, चलिए, तो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.